Hi everyone, welcome back to my channel. If you are new to my channel, make sure you are subscribe to my channel. तो आज हम करने जा रहे हैं क्लास टेंथ का chapter 6 triangles के सेकंड एक्सरसाइज 6.2 का second question. So let's get started. देखो क्वेश्चन कहता क्या है, पहले वो पढ़ो और उसके अकॉर्डिंग अपना डायग्राम बनाना शुरू कर दो। तो क्या है, E and F are point on the side P and Q, P Q and P R respectively of a triangle P Q R. एक ट्राइंगल बना लेते हैं पहले, देखो पी क्यू एंड आर। तो उसने बोला ई और एफ पॉइंट है पी और क्यू पे, तो ई हमने बना दिया पी क्यू साइड पे और एफ बना दिया हमने यहाँ पे पी आर साइड पे। दोनों को ज्वाइन किया तो उसने ये बोला कि जो ये लाइन है और ये लाइन एक दूसरे की क्या है, पैरेलल है। ये उसने कंडीशन रख दी। तो अब क्या बोला उसने कि ये कुछ दिए हुए हैं, तीन पार्ट है इस क्वेश्चन में कि इन स-, कुछ केस दिए हुए हैं, ये सॉल्व बताओ हमें सॉल्व करके कि क्या ये जो केसेस दिए हुए हैं वो ये कहते हैं, जितनी भी इनकी मेजरमेंट दी हुई है ये कहते हैं कि इस डायग्राम में अगर हम उन मेजरमेंट के थ्रू बनाएं कि इतने सेंटीमीटर की इतनी ले, तो वो E F line Q R के पैरेलल आएगी। तो देखो कोई भी लाइन पैरेलल तभी आएगी जब उनके साइड्स के रेशियो, साइड्स के क्या रेशियो इक्वल हो। तो साइड्स के रेशियो रखो। देखो पहले क्या होगा इसमें, देखो पी ई बाय में E Q is equal to में पी एफ बाय में एफ आर। देखो अब क्वेश्चन में दिया हुआ है ना आपको, मेजरमेंट्स पुट करो। पी ई है हमारे पास 3.9, ई क्यू है 3 इज इक्वल टू में पी एफ है 3.6 और ये है 2.4। इसको सोल्व भी करेंगे ना तो हमारे पास क्या आएगा, देखो इसको सोल्व करके आ जाएगा हमारे पास 1.3 और इसको सोल्व करके आ जाएगा हमारे पास, देखो यहाँ 1 2 एंड 2 3 2 8, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास 1.5। तो ये तो एक दूसरे के इक्वल है ही नहीं, तो ये जो मेजरमेंट दी हुई है ये इसको, इस ट्रायंगल को सेटिस्फाई नहीं करती है। So in this case, case क्या इक्वल नहीं है, E F is not parallel to Q R. ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट में क्या दिया हुआ है हमें, वही सेम रेशियोज रख लेंगे। ट्रायंगल क्या था हमारे पास, देखो देखो डायग्राम बनाया करो, डायग्राम में मतलब कि थोड़ा अच्छा लगता है, क्वेश्चन भी अच्छा सा लगता है, फिर मार्क्स भी अच्छे अच्छे मिलते हैं।
फिर तुम भी अच्छे लगोगे, तुम्हें भी अच्छा लगेगा हाँ भाई अच्छे मार्क्स आए हैं। देखो पी ई अपॉन में E Q is equal to में पी एफ अपॉन में एफ आर रख दो मेजरमेंट्स के अकॉर्डिंग। फोर बाय में four point five is equal to eight by में नाइन। अब इसको सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, देखो इसको सॉल्व करके आएगा हमारे पास, अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, eight by nine is equal to eight by nine. अब ये तो इक्वल है, तो मतलब ई एफ जो है वो पैरेलल है क्यू आर के, तो ये कंडीशन यहाँ सेटिस्फाई होती है। ठीक है, नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं, लास्ट पार्ट। इसमें भी सेम वही रख लो, ट्राइंगल बनाया पी क्यू आर, लाइन बना दी ई एन एफ, रेशियोज रख दिए। देखो यहाँ पे हमने रेशियोज तो रख दिए, लेकिन कुछ रेशियोज उल्टे सीधे दिए हुए हैं। ठीक है, तो देखो अब जो रेशियोज दिए हुए हैं ना उसको हम डायग्राम में पुट करते हैं, जो हमने रेशियोज रखे उसके अकॉर्डिंग तो है नहीं ना ये, तो हमें खुद थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा तब जाएगा। ओके, ये क्वेश्चन देखो डायग्राम बनाया, थोड़ा ढंग सा बनाना कि फिर इसमें काफ़ी सारी मेजरमेंट्स लिखनी पड़ेगी तो सही रहना। ई एफ देखो पी क्यू ये पूरी साइड दी हुई है हमें 1.28 सेंटीमीटर की, ठीक है। पी आर ये पूरी साइड दी हुई है 2.56 सेंटीमीटर की। पी ई ये इतनी दी हुई है 0.18, 0.18, ठीक है, देख लेना ये दी। और पी एफ, पी एफ कहाँ है, पी एफ, पी एफ तो हमने लिख ली, सॉरी पी ई दी हुई है हमारे पास 0.18 और ये जो पी एफ है वो हमें दी हुई है 0.36। देखो ये हमने रख दी। अब क्या करना है हमें, इसी के अकॉर्डिंग अपना रेशियोज बना दो। इसी के अकॉर्डिंग रेशियोज कैसे बन जाएंगे हमारे, देखो अब पी एफ है हमारे पास इसमें दे रखा है 0.36। अब अगर हमें एफ आर की लेंथ निकालनी है तो पी एफ में से क्या माइनस करना पड़ेगा, पूरा पी आर, और ऐसे ही इसमें भी वो करना पड़ेगा कि अगर हमें इसमें ई क्यू की, ई क्यू की अगर हमें वो निकालनी है तो किसमें से क्या माइनस करना पड़ेगा, पी ई में से पी ई में से पी क्यू माइनस करना पड़ेगा। देखो इसमें से ये माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब अगर हमारे पास आएगी तो क्या आएगी, इसमें इक्वेशंस में पुट कर दो, जो भी हमारे पास दिया हुआ है ये बन जाएंगी। जो दिया हुआ है मेजरमेंट्स पुट किया हमने तो क्या आ गया, देखो एफ आर कितना दिया हुआ था हमें, एफ आर तो निकालना है ही। पी एफ दिया है zero point thirty six, zero point thirty six minus P R कितना है, पी आर है हमारे पास टू पॉइंट फाइव सिक्स। इससे हमारे पास आ जाएगा, क्या आ जाएगा, एफ आर आ जाएगा, ठीक है। और ई क्यू के लिए क्या करना है, इसको भी हम सॉल्व कर देंगे। ई क्यू के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पी ई, पी ई कितना है हमारे पास, zero point one eight, zero point one eight minus one point two eight, देखो वन पॉइंट टू एट, इनको माइनस करके हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। और फिर हमने रेशियोज में क्या रख देना है, ई क्यू देखो हमारे पास आ जाएगा इसका होके टू एट और एफ आर आ जाएगा हमारे पास टू पॉइंट फाइव फोर, ठीक है, यही कुछ आ रहा है। तो पी एफ बाय में ई क्यू रखा इज इक्वल टू में पी, यहाँ पे ई एफ, ठीक है, पी एफ अपॉन में एफ आर रखा, तो हमारे पास क्या आ गया, दोनों की same nine by sixty four. वैसे मैंने नाइन बाई सिक्सटी फोर पूरा सोल्व करके लिख दिया है, आपको जैसे कि पॉइंट्स में आंसर आए थे ना वैसे रख के सोल्व करके देखना, आपके पास यही आएगा। तो जो पहले की थी फर्स्ट जो हमारे पास इक्वेशन थी वो सेटिस्फाई नहीं करती है, बाकी की जो सेकंड और थर्ड थी ना वो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करती है कि अगर हम इन मेजरमेंट को यूज़ करें तो जो है हमारे पास दोनों लाइन है ई एफ पैरेलल आ जाएगी क्यू आर के। तो ये था क्वेश्चन। थैंक यू, अगर आप, थैंक यू, और अगर आपको समझ आया तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, और बीपीटी ही यूज़ होगी इन क्वेश्चंस में तो उसकी भी मैंने वीडियो बनाई हुई है बीपीटी थ्योरम की, उसको जाके देखो ताकि क्वेश्चन अच्छे से सोल्व हो। Thank you.